शेयर मार्केट, शेयर बाजार धड़ाम। सेंसेक्स 1100 से ज़्यादा अंकों की ज़बरदस्त गिरावट के साथ बंद। Hello and welcome friends, welcome to GRS Technical. तो कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को शेयर मार्केट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देने वाली हूं। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, सेंसेक्स निफ्टी टुडे, सेंसेक्स ने आज क्लोजिंग बेल तक 1100 से ज़्यादा अंकों की गिरावट देखी। निफ्टी भी लुढ़क कर 14,700 के केवल नीचे आ गया। बीएसई और एनएसई के दोनों बेंचमार्क इंडेक्स लगातार पांचवें दिन गिरावट के साथ बंद हुए। नई दिल्ली के बारे में अगर हम बात करें तो सोमवार को घरेलू शेयर बाजार में ज़बरदस्त गिरावट देखी गई है। सेंसेक्स ने आज क्लोजिंग बेल तक 1100 से ज़्यादा अंकों की गिरावट देखी है। निफ्टी भी लुढ़क कर 14,700 के लेवल के नीचे आ गया है। बीएसई और एनएसई के दोनों बेंचमार्क्स इंडेक्स लगातार पांचवें दिन गिरावट के साथ बंद हुए हैं। सेंसेक्स पाँच हज़ार सेंसेक्स पाँच हज़ार से पचास हज़ार के नीचे आकर रुका है। बाजार बंद होने के साथ सेंसेक्स चौदह लाख चार सौ नब्बे पॉइंट फोर फोर अंकों यानी 2.25 परसेंट की गिरावट लेकर के 49,744.32 पर रुका। वहीं निफ्टी में 306.10 अंक यानी कि 2.04 परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। निफ्टी आज चौदह लाख छः हज़ार सात सौ पॉइंट सेवन ज़ीरो के आंकड़े पे बंद हुआ है। बता दें कि आज मार्केट ओपनिंग के बेंचमार्क इंडेक्स हल्की तेज़ी के साथ खुले थे, लेकिन सेंसेक्स ने बड़ा नोज डाइव किया है। पिछले कारोबारी हफ्ते में काफ़ी गिरावट देखी गई थी। दोपहर के कारोबार के दौरान सेंसेक्स तेज़ी से गिरने लगा। लगभग दो बजकर के पैंतीस मिनट में सेंसेक्स एक हज़ार आठ one thousand eighty nine point three six अंक की गिरावट के साथ फिफ्टी थाउजेंड के नीचे पर पहुंच गया। ठीक इसी वक्त नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि एनएसई का सूचकांक निफ्टी भी 291.15 अंक लुढ़कने के साथ 14,690.60 पर कारोबार में रहा था। ओपनिंग के बाद लगभग 996 शेयर में तेज़ी आई थी, वहीं 409 शेयर में गिरावट भी दर्ज की गई थी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में मैं आपको और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूंगी शेयर मार्केट से रिलेटेड। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार।